हाँ क्या बोलते पब्लिक, होश में है सब इधर की नहीं? सॉरी सॉरी सॉरी, क्या बोलते आर्मी, जय हिंद। और होश में है सब की नहीं, मतलब इंग्लिश है भाई, इंग्लिश हिंदी मीडियम से है तो क्या सिलेक्शन नहीं होगा? सिलेक्शन तो यार होगा, कैसे भी करके हो। अभी पैटर्न बदले, वेटेज बढ़े इंग्लिश का, कुछ भी हो, तरीका मैं बताऊंगा आपको, फॉलो आपको करना है और सिलेक्शन हम लेंगे। हिंदी मीडियम से हो, इंग्लिश वीक हो, क्योंकि बहुत सारे लोग इंग्लिश मीडियम से होते हुए भी इंग्लिश में स्कोर नहीं कर पाते हैं। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आपका सीजीएल प्री हो, सीएचएसएल हो, मेंस हो, कुछ भी हो, पैटर्न यही है, आप फॉलो करोगे, मैं आपको गारंटी देता हूं, क्योंकि मैं भी प्योर हिंदी मीडियम से, अपन लोग जहां से आते हैं वहां पे एकदम आप मान लो कि इंग्लिश का नामो निशान नहीं होता, पीरियड भी नहीं लगता क्लास में। वहां से आके पहले अटेम्प्ट में सिलेक्शन लेना और अच्छा ही स्कोर करना इंग्लिश में। मतलब इंग्लिश में मेरे प्री में 45.5 मार्क्स हैं और मेंस में भी अच्छे मार्क्स हैं। मेंस में पी क्यू आर एस गलत हुआ, नहीं तो बहुत अच्छे मार्क्स होते हैं। सो, अभी इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सबसे बेस्ट मतलब क्या रह सकता है अगर आप कमज़ोर हैं। पूरा वीडियो देखना बस। तो बात करते हैं क्या इंग्लिश पहले समझो यार, कोई भी आपका एग्जाम है, पहला तरीका है पैटर्न समझो किस चीज़ के लिए पढ़ना है आपको लिए, आपको मतलब प्री के लिए पढ़ना है या मेंस के लिए पढ़ना है, सबसे पहले तो यही डिसाइड करो, क्योंकि जब ये डिसाइड कर लोगे आप तो सब कुछ अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अभी आप एक चीज़ समझो, तो प्री है कि मेंस ये समझो। क्यों? क्योंकि यार प्री में आने आपके 25 क्वेश्चन, प्री में आने 25 क्वेश्चन 2 मार्क्स के, मतलब 50 में बनेंगे आपके नंबर, और क्वालिफाइंग है प्री, तो 50 में आप 50 भी ले आओ, फायदा कुछ नहीं है। लेकिन हाँ, अगर 50 में 50 आप ला रहे हो, 45 ला रहे हो, इसका मतलब मेंस में आप बहुत अच्छा करोगे। ठीक है, बात करें मेंस की, तो मेंस भाई 45 क्वेश्चन डाल दिए सबसे ज्यादा चारों सब्जेक्ट में, GS, English, math, reasoning. English का वेटेज सबसे ज्यादा है, 45 क्वेश्चन है और 3 मार्क्स का क्वेश्चन, 135 मार्क्स आपको जो लाने हैं, मतलब 135 में से कितने लाने हैं, जितना आप समझो, मैं जो चीज़ बताऊंगा आप बस फॉलो करो, बहुत अच्छा स्कोर आएगा। तो ठीक है, अभी मैं पैटर्न हम लोग समझ गए। टाइम खूब है यार, टाइम मतलब प्री में भले कम पड़ जाए, मेंस में आप समझो कि जीएस और इंग्लिश के मिला के जो 70 क्वेश्चन है, और 70 क्वेश्चन के लिए 60 मिनट है, तो टाइम की कमी नहीं है। जैसे पहले होता था कि मेंस में हमारे पास होते थे 120 मिनट, 120 मिनट और क्वेश्चन 200, तो वहाँ टाइम की दिक्कत होती थी। अभी टाइम की दिक्कत नहीं है, तो पैसेज बड़ा है छोटा है, प्रॉब्लम है कितना पढ़ के गए हो आप। तो अभी उसी पे बात करने वाले हैं, शुरू करते हैं। और मतलब मुझे लगता है आप सभी को पै-, वो पैटर्न पता होगा कि 25 क्वेश्चन आएंगे, कैसे कैसे आएंगे, कितने सेगमेंट हैं, हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले देखो मैं रीजनिंग के लिए भी यही चीज़ बताया हूँ और सबके लिए यही चीज़ बताऊंगा। क्यों? क्योंकि यही है, यही है भाई सब कुछ। सिलेबस पीवाईक्यू पहला हमारा टारगेट होता है कि सिलेबस करा जाए, पीवाईक्यू करा जाए। इंग्लिश के केस में ये ज़्यादा है। इंग्लिश के केस में सिलेबस और पीवाईक्यू को अलग नहीं किया जा सकता। जैसे मैं बात करूं वोकैब की, कि वोकैब अगर मैं प्रीवियस ईयर पूरी देख लूं दो तीन बार तो वही सिलेबस हो गया। मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अच्छे से जो लगा लेगा, चाहे एरर हो चाहे कुछ भी हो, आप समझ जाओ कि वहीं से आपका सिलेबस हो गया आधा। तो बहुत मन लगा के पीवाईक्यू पहले तो एक किताब खरीद लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, बहुत सारी किताबें हैं, I am not quoting any name, but बहुत सारे जो अच्छे ब्रांड हैं वो आप कोई भी ले सकते हो किताब। और कोई भी आप किताब ले लो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पढ़ना शुरू करो, सिलेबस हो जाएगा। एक बार सिलेबस हो गया, जैसे प्री आपका जुलाई में है, अगर हम लोगों ने एक दो महीने में सिलेबस खत्म कर लिया, मतलब अप्रैल में मई में, तो पूरी जून भर में आपको खाली रिवीजन और प्रैक्टिस करनी। कैसे करनी, एक एक चीज हम समझेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे सिलेबस की। सिलेबस समझते हैं। सिलेबस आप देखो कि सबसे महत्वपूर्ण है, मतलब सिलेबस एक बार हो जाता है आधी टेंशन खत्म। और सिलेबस जब पीवाईक्यू से करते हैं तो रेलेवेंसी रहती है, मतलब हमें इररिलेवेंट नहीं होना। इंग्लिश के केस में मैं देख रहा हूँ कि आप लोग इररिलेवेंट बहुत ज़्यादा हो, कुछ भी कोई पढ़ाता है, कोई भी वोकैब, द हिंदू, दुनियादारी सब करते हो। इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है भाई, द हिंदू करने की ज़रूरत नहीं है इंग्लिश में। मैंने कभी नहीं पढ़ा, हाँ कितना पढ़ा सब आगे अभी बताने वाला हूँ मैंने कितना किया, क्योंकि दस बारह नंबर ही आते थे शुरू में, ठीक है। तो ट्वेल्थ में भी शायद सारे सब्जेक्ट में इंग्लिश के सबसे कम मार्क्स होंगे, लेकिन वहाँ से सिलेक्शन लेना, फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन लेना और ये सारी चीज़ें, तो मतलब क्या हमने किया आप समझो उस चीज़ को, ठीक है। बात करेंगे सिलेबस करने से पहले एक चीज़ समझो कि क्वेश्चन के टाइप क्या क्या है। सो, मतलब what are the types of question which are asked in our exams. तो पहले तो हम वही टाइप समझें भाई। क्वेश्चन के टाइप तीन टाइप में हम कैटेगराइज करेंगे इंग्लिश को। तीन टाइप में, पहला है आपका ग्रामर, ग्रामर ग्रामर ग्रामर, दूसरा है वोकैबुलरी और तीसरा है कॉम्प्रीहेंशन। तीनों में क्या क्या है? ग्रामर में हम अगर सबसे ज्यादा बात करें तो स्पॉट दी एरर, ये एक क्वेश्चन टाइप का दिखता है, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन दिखेंगे आपको। फिलर्स के क्वेश्चन, इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन। अच्छा, वेटेज की बात करें, जैसे पच्चीस क्वेश्चन है तो पांच से दस क्वेश्चन, मतलब एक क्लोज टेस्ट आपको दिख जाएगा उसमें, और शायद एक आधा पैरा जंबल दिख जाए, बाकी ज्यादा कुछ नहीं दिखता। तो प्री में हमें रीडिंग की बहुत दिक्कत नहीं, मेंस में है। मेंस में अभी मैं समझाऊंगा कितना है, आप समझ लो। मेंस में आपको तीन करीब पैसेज मिलेंगे और क्लोज टेस्ट और पी क्यू आर एस चार पाँच, जो इस बार बाईस में मैं मेंस दे के आया हूँ। तो मेंस में बहुत ज़्यादा रोल है, इसीलिए हम प्री में भी पूरा पूरा स्कोर करेंगे, मतलब कॉम्प्रिहेंशन पढ़ेंगे, जो कि हमें मेंस में भी फायदा देगा।
वोकेबलरी की बात करें, सिनोनिम एंटोनिम एक ही चीज है लगभग, one word substitution, idioms and phrases और स्पेलिंग। भाई ये रोल है वोकेबलरी का, मतलब तीनों, अब मैं कहूँ तो तीनों का बराबर रोल है लगभग। और तीनों एक चीज और है, कैटेगराइज मैं इसलिए कर रहा हूँ जिससे समझने में आसानी हो, पर इसका बिल्कुल मतलब नहीं है कि ये सारे सेपरेट हैं। जब आप रीडिंग करते हो ना तो वोकैब तो आपकी तैयार हो ही रही है। मैं कोई बुक पढ़ रहा हूँ, मान लो जीएस ही पढ़ रहा हूँ यार, तो जीएस में कोई सेंटेंस पढ़ा तो रीडिंग तो कर ही रहे, वहाँ स्पेलिंग भी हमारी तैयार हो रही, वहाँ पे हमें ग्रामर भी तैयार हो रही। तो ये चीज़ समझो कि तीनों एक ही चीज़ है। जब हम ये वोकेबलरी पढ़ेंगे ना तो वहाँ से रीडिंग करने की हमारी क्षमता डेवलप होगी, ये चीज़ समझो आप। तो ऐसे ही सेम ग्रामर के लिए है, जब हम ग्रामर करेंगे तो ग्रामर से रीडिंग, रीडिंग से ग्रामर, ये सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं। अलग अलग इसलिए कर रहे हैं जिससे हम डेली शेड्यूल जब बनाएंगे तो आसानी होगी, पढ़ने में आसानी होगी, समझने में आसानी होगी, ठीक है। तो अगर आप एक बार समझ चुके हैं कि क्वेश्चन के टाइप्स क्या-क्या होते हैं, तो अब सिलेबस में बात कर लेते हैं तीनों सेगमेंट की अलग-अलग। हमने ग्रामर देखा था, ये तीनों आते हैं ग्रामर। तो तीनों को करने के लिए सबसे पहले जरूरी चीज है जो पार्ट ऑफ स्पीच है आपकी, पार्ट ऑफ स्पीच जो है मतलब जितने हैं इनको पहले करो। उसमें भी आप कहोगे आप कि ये कैसे करें, आप कोई भी बुक ले लो जो भी आपको लगता हो, क्योंकि मैंने ज़्यादा कोई बुक नहीं पढ़ी। रीजन क्या था, मैं जब मॉक देता था एक नोट्स पहले बनाओ भाई, इंग्लिश के लिए ना वोकैब का नोट्स अलग और ग्रामर का अलग, ये पहली जरूरी चीज है। क्योंकि जो मैं मॉक में देता था नोट्स, मेरा क्वेश्चन गलत हुआ, इंफीरियर के साथ टू आना चाहिए, हमें नहीं पता, जब मॉक दिया गलत हुआ, लिख लिया नोट्स में। तो वो चीजें मतलब प्रीवियस ईयर किया, जब देख रहे कि यार एक क्वेश्चन है जिससे लगातार मतलब हमें पता लिस्ट के आगे शुड आएगा, तो वो चीजें नोट करो जो ज्यादा बार दिख रही हैं। कोई भी बुक अगर आपको लगता है तो बुक पढ़ लो जरूरी, लेकिन बुक में क्या होता है इररिलेवेंट चीजें बहुत हैं जो कभी नहीं आती। तो जैसे कंडीशनल है, बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जो फिक्स हैं, आनी ही आनी है, वो कहाँ से पता चलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। इसीलिए शुरू में बोल दिया था कि जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक लेके आओगे तो आपका सिलेबस वहीं से धीरे-धीरे तैयार होगा। डेली डेली पढ़ो, लिख लिख के पढ़ो। एक जब नोट्स आप बना लिए वोकैब का, तो चलते फिरते कोई भी वोकैब दिखती है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में वोकैब दिखती है। हाँ, शशि थरूर के वर्ड ना लिखने लगना, फ्लॉक्सी नॉक्सी नीली पीलीफिकेशन, उसका कोई फायदा नहीं होगा। वही वर्ड लिखने जो हमारे एसएससी में आ सकते हैं। कैसे पता चलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। दूसरा क्या है, ग्रामर। ग्रामर का अलग नोट्स बताया है, जहां जहां दिक्कत आएगी। देखो स्पेलिंग गलत हो रही, स्पेलिंग गलत नहीं होगी अगर लिख लिख के करोगे, ठीक है। तो लिख लिख के करना है, नोट्स बनाना है। ग्रामर करने का तरीका क्या है बताया ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे, आपको लगता है कोई टीचर, मैं पहले भी रीजनिंग के वीडियो में बोला था, आपको जो अच्छा लगता है कम समय में जो करा सके, इतनी आप क्षमता रखते हो। मैं हर चीज़ छोटी छोटी चीज़ नहीं बताने वाला, इनकी बुक पढ़ लो, इनकी क्लास देख लो, क्योंकि आप एक ऑफिसर बनने जा रहे हो। पहली चीज़ तो ये समझो को आपको मैं जनरल चीज़ें बता रहा हूँ कि यार जो हमारा टाइम बचाएगा, जो हमारा एफर्ट बचाएगा, मतलब minimum out input maximum output. तो ये चीज़ आप दिमाग में रख के चलो, हमारा समय जो बचाएगा, जो टीचर देख रहे हैं कि कम समय में पढ़ाता है, उसका मैं वीडियो देखना, और नहीं तो सेल्फ स्टडी बेस्ट वे है, उसका कोई मतलब तोड़ नहीं है। मॉक लगाओ यार, सेक्शनल मॉक जो प्रीवियस ईयर के फॉर्म में दे रखे हैं वो लगाओ। उससे क्या है, जो अभी आ रहे हैं दो तीन सालों में लास्ट के क्वेश्चन, वो हमें करने हैं, वो नोट करने हैं जो हमें प्रॉब्लम कर रहा है, यही बेस्ट तरीका है। तो ग्रामर हो जाएगी, ग्रामर में ज़्यादा लोड नहीं लेना, ठीक है, क्योंकि अभी मैं बता रहा हूँ रीडिंग और वोकैब पे ज़्यादा लोड लो। मेरा ये मानना है कि अगर आपकी रीडिंग और वोकैब अच्छी होगी तो ग्रामर अपने आप अच्छी हो जाएगी। ग्रामर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती, सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, इसलिए ग्रामर पे ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं। भाई वोकैबुलरी की बात करें तो सबसे पहले previous year question, previous year question ले लो। अब यहाँ पे टाइम बना लो, आज हमें सिनोनिम पढ़ना है, आज हमें वन वर्ड पढ़ना है, आज हमें ईडियम पढ़ना है। अब सबका तरीका बता दें, जो सिनोनिम है, एंटोनिम है और वन वर्ड है, इन सब का एक ही तरीका मैं यूज करता हूं, वो है निमोनिक्स। निमोनिक्स का मतलब ये होता है कि वर्ड को रिलेट करना, वर्ड की इमेज बनाना अपने दिमाग में, वर्ड का मतलब किसी दूसरे वर्ड से जोड़ना, यही तरीका हम फॉलो करते हैं इनके लिए, ठीक है। रही बात ईडियम के लिए, ईडियम्स के लिए क्या है, ईडियम्स के लिए हम करते हैं सबसे पहले ईडियम का बेस्ट तरीका क्या है ना, जैसे मान लो एक वर्ड है, एक ईडियम है एट सन, आया हुआ वर्ड है, मैं केवल बात करता हूँ प्रीवियस ईयर की, उसके अलावा ना मुझे कुछ दिखाई देता है ना सुनाई देता है। एट सन एक वर्ड है, अब ऐसे आप रटते रहो एट सन का मतलब क्या होता है क्या होता है, लेकिन वहीं मैं क्या करूंगा कि सन का मीनिंग देख लो ना यार कि क्या होता है। कोई भी ईडियम है, छोटी से छोटी ईडियम है, उसका पहले जितने भी उसमें वर्ड, जैसे एट स्टोन्स थ्रो, तो उसमें स्टोन का मतलब, थ्रो का मतलब हमें पता है, तो स्टोन थ्रो मतलब हम जहां तक स्टोन पहुंचा सकते हैं, मतलब जो नियर हो। तो जब हमें मीनिंग पता, देखो कितनी जल्दी याद रहता है, लेकिन यहाँ मीनिंग नहीं पता है तो मीनिंग याद, सन मतलब जो दूर रहे, ठीक है, तो दूरी बना के रखना इस ईडियम का मतलब हो जाएगा। तो हम मैं ये कह रहा हूँ कि ईडियम का मतलब रटना नहीं है, ईडियम में जितने वर्ड हैं उनका मतलब लिखो, हिंदी में लिखो, कैसे भी लिखो, कुछ भी करो, पर मतलब जरूर लिखो। स्पेलिंग की बात करें, ये भी बहुत दर्द देता है, मतलब स्पेलिंग आप लोग गलत करके आते हो। आप समझो यार, मेंस में है तीन क्वेश्चन, तीन नंबर का क्वेश्चन और एक नंबर हो गया एक नंबर हो गया आपका माइनस मार्किंग, चार नंबर, एक स्पेलिंग आपका चार नंबर लेके जा सकती है। स्पेलिंग करने का बेस्ट तरीका है लिख के भाई, कितने बार मैं बोलूंगा लिख के ही करना है, राइट करके ही करना है, लिख के हम करेंगे स्पेलिंग तो खास करके, क्योंकि निमोनिया हो डायरिया हो, आप स्पेलिंग याद करोगे दिक्कत होगी, लिख के करो, वहाँ चार ऑप्शन दिखेंगे कंफ्यूज हो गए ही हो गए, डेफिनेट है, मेरे साथ हुआ है, मैं गलत भी शायद किया हूँ मॉक में तो बहुत स्पेलिंग गलत होती थी। तो ये हो गए इन सब के बारे में मैंने बता दिया, ध्यान रखो इनको निमोनिक से, ईडियम को हमें मीनिंग देखना है और स्पेलिंग को लिख लिख के, और सारी वोकैब को लिख तो रहे ही है नोट्स बना के, ठीक है। बात करते हैं कॉम्प्रीहेंशन की, मेन पार्ट वोकैब और कॉम्प्रीहेंशन ज़्यादा फोकस करना है। हमारी ग्रामर अपने आप धीरे धीरे सही होगी, आपकी रीडिंग अच्छी होगी ना, मैं सही बता रहा हूँ, एक भी रूल मत पढ़ो, आप सारी ग्रामर सही कर लोगे, ठीक है। बात करें कॉम्प्रीहेंशन की, मतलब रीडिंग की। पहले मेरा ये सबसे ज़्यादा बोरिंग पार्ट था, सबसे ज़्यादा मतलब वीक पार्ट था, अब ये बन गया मेरा सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और स्ट्रॉन्ग पार्ट। इंटरेस्टिंग और स्ट्रॉन्ग दोनों बन गया अब मेरे लिए। ये कैसे बना, कैसे ये इंटरेस्टिंग और स्ट्रॉन्ग दोनों बना, यही चीज आपको बस समझनी है। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का मतलब रीडिंग, रीड करो भाई जितना रीड कर सकते हो। सबसे पहले मैंने क्या किया, जब मैंने तैयारी शुरू की छः महीने तक तो मैं पहले मैथ करता रहा हिंदी में, जीएस हिंदी में, क्योंकि हिंदी मीडियम से थे। फिर सब कुछ तो सही हो रहा था मेरा रीजनिंग मैथ, लेकिन इंग्लिश नहीं सही हो रही थी। अब इंग्लिश नहीं सही हो रही थी तो मैंने एक दिमाग लगाया यार कि जब हम पूरा दिन सब सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, जीएस पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, कोशिश करते इसको इंग्लिश में ही पढ़ा जाए ना, तो मेरी इंग्लिश वहीं थोड़ी रीडिंग होगी तैयार। ये चीज़ मैंने की, नोट्स बनाना इंग्लिश में शुरू किया और भाई इसने काम किया। मतलब जब से मैंने पूरा अपना शिफ्ट किया इंग्लिश मीडियम की तरफ, एंड मतलब जब से मैंने बोलना शुरू किया, और बुक्स आज के टाइम पे तो मेरे पास कम से कम सौ से ज़्यादा तो नॉन फिक्शन बुक है that I read, that I read on daily basis, because without reading I can not even survive. मैं ये कह रहा हूँ, जो मुझे मतलब मेरे सिलेक्शन में है, मेरी पर्सनालिटी डेवलपमेंट, बोलने में इतने सारे फैक्ट हैं, रिले, सब कुछ रीडिंग से आया। और मैं रीडिंग के लिए एक चीज़ कहता हूँ यार कि मैं शायद, जैसे मैं एग्जांपल दूँ, मैं सदगुरु की जैसे इनर इंजीनियरिंग पढ़ रहा हूँ, तो यार मैं उनसे कभी शायद लाइफ में पता नहीं मिल पाऊंगा या नहीं मिल पाऊंगा, पर जब मैंने उनकी बुक पढ़ी तो यार मैं लगता है उनसे बात कर रहा हूँ। दिस मतलब this experience is I think untold, मैं इसको बता नहीं सकता। आप सोचो जब पढ़ते हो आप, मान लो कोई भी पढ़ रहे हो, कोई भी बुक है, हैरी पॉटर पढ़ रहे हो आप, कोई भी कॉमिक, लेकिन आप सोचो उससे ऑथर से बात कर रहे हो। तो रीडिंग बहुत अच्छी चीज़ है कॉम्प्रीहेंशन के लिए, मुझे लगता है रीडिंग, क्योंकि अभी जैसे पैसेज आया ना 2022 मेंस में, वो पैसेज देख के तो लग रहा है कि यार वो चीज़ आपके जो नॉर्मल मेथड्स हैं जो पढ़ाए जाते हैं उनसे तो नहीं होने वाला। जिसकी रीडिंग अच्छी होगी, सही बात है, तो वही स्टूडेंट कर पाता, जैसे पी क्यू आर एस आए थे, ठीक है। तो वो चीज़ मैं आपको मतलब बोल रहा हूँ कि रीडिंग करो यार, कॉम्प्रिहेंशन के लिए रीडिंग करो, रीडिंग अच्छी होगी, वोकैब हम याद ही कर रहे हैं एसएससी की जो पूछी गई है, अपने आप आपकी ग्रामर भी सही होगी, ठीक है। तो पैसेज है, पैसेज आपको पता होगा, पैसेज क्वेश्चन पढ़ना होता है पहले एक बार पैसेज थोड़ा पढ़ना होता है, फिर क्वेश्चन, फिर पैसेज में जाना, फिर क्वेश्चन, फिर पैसेज में जाना। तो दिक्कत क्या होती है यहाँ पे हमें बोरिंग लगने लगता है पढ़ना। तो बोरिंग अगर लगने लगेगा तो फिर कैसे काम बनेगा? बोरिंग क्यों नहीं लगेगा? जब आप रीडिंग बहुत ज़्यादा करोगे। अब रीडिंग यार एक बार मैं बता ही देता हूँ, पहला तो मैंने बोला कि कोशिश करो मीडियम शिफ्ट करो, धीरे धीरे करो, थोड़ा थोड़ा करो। तो जो पढ़ रहे हो जीएस मैथ रीजनिंग वो सब इंग्लिश में बोलना शुरू करो, ठीक है। हिंदी तो वर्ड अभी कम से कम यूज करो, घर पे भी नॉर्मल है तो इंग्लिश के वर्ड यूज करो। दूसरा है कि बुक कौन सी पढ़ें, वो बुक पढ़ो जो आपको अच्छी लगती हो। तो एक तो हमें पता चला कि हमें सिलेबस की बुक्स जो हैं वो पढ़ेंगे। दूसरा मुझे ऐसा लगता है जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट की जितनी भी बुक हैं वो आप एक आधी लाओ, फाइनेंस की बुक है, स्पिरिचुअलिटी की बुक है। मैं ऐसा कोई ये मैंडेटरी नहीं है, आपको टाइम नहीं है क्योंकि अभी प्री पास है, ये सब चीज़ें उन लोगों के लिए जो जिनको लग रहा है कि यार कुछ नहीं कर पा रहे रीडिंग में, सही नहीं हो रही है, बैकग्राउंड एकदम अच्छा नहीं, थोड़ा कोशिश करो, धीरे धीरे पढ़ोगे तो ये दोनों साइड आपको फायदा देगा, इंग्लिश में भी फायदा देगा और आपका ओवरऑल डेवलपमेंट भी होगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्लॉज टेस्ट ऐसे ही होता है, ये ज़्यादा लोगों का गलत होता है क्लॉज टेस्ट, क्यों? क्योंकि चार ऑप्शन होते हैं, फिर हम वहां पे चूज नहीं कर पाते। अब दो वर्ड आ जाएंगे, दोनों सेम जैसे आ जाएंगे एकदम। अब जैसे मान लो आपका आ गया सूद आ गया, एस्यूज आ गया, दोनों का मतलब होता है कम करना। ये चीज क्लियरिटी कहाँ आएगी कि यहाँ क्या करना है, वो जब आप पढ़ोगे ना और जो आप स्टोरी बनाओगे दिमाग में उसी के थ्रू आएगी, ठीक है। तो वो चीज रीडिंग से ही आएगी। ऐसे पैराजम्बल है, आप लोगों को पता होगा, पैराजम्बल प्योर रीडिंग का गेम है, आपको रिलेट करना होता है, ये दिस यूज हुआ तो क्यों यूज हुआ, यहाँ पे ये मतलब जो भी रिलेटिव प्रोनाउन है, सारे सब चीजें लगाना आसान हो जाएगा अगर आप रीडिंग करोगे, ठीक है। तो सिलेबस हो गया आपका, एक बार मैंने बताया सारी चीजें, इस हिसाब से आप एक बार सिलेबस कर लो। अब बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, मैं बता रहा हूँ सिलेबस के साथ साथ चलता रहेगा इंग्लिश के केस में। तो बुक है, बताया कि प्रीवियस ईयर की एक बुक ले लो भाई, कोई भी ले लो जिसमें लास्ट के दो तीन सालों के क्वेश्चन हों। और दूसरा है मॉक, सेक्शनल मॉक, मॉक का कोई भी सब्सक्रिप्शन आप ले लो, नहीं मिलता है अगर तुम्हें <coughs> वैसे फ्री में, क्योंकि सेक्शनल मॉक जरूरी है। जिनकी इंग्लिश वीक है, ये वीडियो उन्हीं के लिए है। तो अगर इंग्लिश हमारी वीक है तो फिर हम इंग्लिश के जितने सेक्शनल मॉक हैं वो सब दे डालो भाई। मैंने यही किया कि यार जितने सेक्शनल मॉक थे, प्री हो मेंस हो, फ़ोन में है, फ़ोन में दे, इंग्लिश में लिखना भी नहीं पड़ता, तो इंग्लिश के मॉक दो जब भी टाइम मिले, पंद्रह मिनट का मिला, इतना ही टाइम लगता है, पच्चीस क्वेश्चन करने के लिए दस मिनट बहुत है, तो दस मिनट कर लिया एक सेट। आप देखो ना, इससे इतना ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा आपके अंदर, इतना ज़्यादा मतलब आपको क्लैरिटी मिलेगी ना कि हाँ ये पढ़ना है अभी हमें, ईडियम गलत हो गया था मॉक में, अभी ये करना है। अब बात करते हैं पीवाईक्यू ऐसे कर लोगे, सिलेबस आपका हो चुका है। अब बात कर रहे हैं रिवीजन और प्रैक्टिस की। तो रिवीजन और प्रैक्टिस बताया था पहले, नोट्स आप बनाए होगे, नोट्स नहीं बनाओगे तो यार फिर रिवीजन करने में बहुत दिक्कत आएगी। दस किताबें पढ़ लिए, अब रिवाइज नहीं कर पा रहे, तो उतनी नोट्स बनानी है मैं कहता हूँ जितना हम एग्जाम के तीन दिन पहले अगर हमारे पास हो तो हम तीन दिन में एक बार ऐसे ऐसे कर जाएं। मुझे ऐसा लगता है इतने बार पढ़ चुके हूँ अपनी नोट्स कि उसको हम ऐसे ऐसे करें तो मैं करता चला जाऊँ एग्जाम के पहले, मुझे दोबारा वहाँ रुकना ना पड़े। उससे ज़्यादा नोट्स मत बनाना, ठीक है, क्योंकि एग्जाम हॉल में आपको यार कंफ्यूजन बहुत होगा, यार पढ़ा तो था याद नहीं आ रहा, वो कहाँ से आएगा? रिवीजन से। रिवीजन कैसे करना है? नोट्स से। अब मॉक में सेक्शनल मॉक हमने दिए, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको बहुत अच्छे से पता होगा, बुक मार्क का आता है। बुक मार्क मतलब वो सारे क्वेश्चन, एक तो तरीका है कि क्वेश्चन जैसे हमारी वोकैब गलत हुई तो उसको हम लिखेंगे, दूसरा है कि जो बुक मार्क किया है, बुक मार्क मतलब जो क्वेश्चन हमें गलत हुआ था, कठिन लगा था, जिसमें कॉन्सेप्ट छिपा था, उसको हम एक जगह लाइब्रेरी में सेव करते जा रहे हैं, सारे ऐप में फीचर है। तो बुक मार्क बहुत जरूरी है, बुक मार्क करो, ठीक है। मॉक, सेक्शनल मॉक, उससे भी रिवीजन बाद में हम कर पाएंगे। प्रैक्टिस की बात करें, प्रैक्टिस इंग्लिश में रिवीजन ही प्रैक्टिस है यार, इंग्लिश में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं होती, आप बार बार चीज़ें पढ़ो। इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग में ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, तो बाकी प्रैक्टिस करनी भी है। सेक्शनल मॉक है, सेक्शनल मॉक करते रहेंगे, अपने आप प्रैक्टिस और स्कोर इम्प्रूव होगा, <coughs> ठीक है। तो यही है भाई, I hope आप सभी लोगों को समझ आया होगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है पर्सनल, हो सकता है कुछ लोगों के लिए काम ना करे, पर मैं कह रहा हूँ अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है, मैंने सिलेक्शन लिया है और शायद सब एग्जाम में आपका एम टी एस हो, C H S L, D V सबकी छोड़ी है, लेकिन लास्ट मेरा सी जी एल इक्कीस में सिलेक्शन हुआ। इंग्लिश बहुत बड़ा अभी रोल प्ले कर रहा है, मैं समझा चुका हूँ आपको, पैटर्न बताया, पूरा प्रोसेस बता दिया भाई, एक एक चीज़। तो पहले एक डेढ़ महीने अभी हमें कोशिश करनी, जब तक प्री नहीं हो रहा तो हम पहले सिलेबस करेंगे, कहाँ से? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, उसके बाद रिवीजन, प्रैक्टिस, सेक्शनल मॉक, लिख लिख के नोट्स बनाना है, बोल बोल के वोकैब याद करनी है। वोकैब मतलब आप घर में कहीं भी पेपर लिख के चिपका दिया, देख रहे हैं उसको हाथ में लिख लिया, जो आपको सही लगे, ठीक है, तो वैसे ही हम करेंगे। ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। सो बाय आर्मी, जय हिंद।